Hello students and welcome to this new lecture where we will see our supplementary reader chapter number five जो है आपका Princess September. वो हम आज देखने वाले हैं। What is Princess September? तो सबसे पहले Princess September, like each one of her numerous sisters, receives the gift of a parrot in a golden cage on her father's birthday. तो भाई एक प्रिंसेस है, एक सितंबर, एक शहजादी है सितंबर नाम की, उसकी बहुत सारी सिस्टर्स हैं, ठीक है, और उसको उसके फादर के बर्थडे पे एक गिफ्ट मिलती है जो है एक गोल्डन केज में पैरट। पैरट होता है तोता, ठीक है, तो उसको एक तोता गोल्डन केज के अंदर बंद गिफ्ट मिलता है। चलिए, the parrot dies and by chance a singing bird comes in its place. तो पैरट मर जाता है और बाय चांस एक सिंगिंग बर्ड जाता है उसकी जगह पे। The princess shows off her pet to the sisters who advise her to put it in a cage. तो प्रिंसेस जो है वो उसकी सिस्टर्स को बताती है कि देखिए ये मेरा पेट, ये मेरा पालतू जो तोता है या जो भी बर्ड है, ठीक है, वो देखिए। और उनकी जो सिस्टर्स हैं वो उनको एडवाइस कर रही हैं कि भाई उनको केज में रख दीजिए। चलिए शुरू करते हैं आपका ये supplementary reader number five, Princess September. The king and the queen of Siam had many daughters and the queen said that it confused her to have to remember so many names. तो यहाँ पे सियाम जो है वो सियाम अभी थाईलैंड है, ठीक है, थाईलैंड का जो देश है, मतलब थाईलैंड जो कंट्री है, तो वो उसके बारे में बात कर रहे हैं यहाँ पे। उसको पहले सियाम बोला जाता था। तो उसके जो राजा और रानी थे, ठीक है, उनकी बहुत सारी बेटियां थी। ओके, तो क्वीन बोलती हैं कि भाई मैं बहुत कंफ्यूज हो जाती हूँ उनका नाम याद रखने में, मतलब नाम याद नहीं रख पाते हैं वो। तो one day the king decided to call them January, February, March, till he came to the youngest whom he called September. ठीक है, तो दो ऑफ कोर्स इन सियामीज, तो वो जनवरी, फरवरी, मार्च वो सियामीज भाषा में बोलते थे उसको, लेकिन हमारे लिए यहाँ पे सिंपल किया गया है कि भाई उनको जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर बोलते थे। सबसे छोटी वाली जो थी उसका नाम था सितंबर। ठीक है, the king of Siam had a peculiar habit. Instead of receiving gifts on his birthday, he gave them. तो वो जो किंग थे भाई आ, सियाम के, वो सियाम के किंग के एक अतरंगी सी हैबिट थी, पिक्यूलर, पिक्यूलियर मतलब एक अलग थलग सी, एकदम अलग कुछ हैबिट थी। क्या हैबिट थी उनकी? हैबिट ये थी कि भाई वो उनकी बर्थडे पे instead of receiving the gifts, वो गिफ्ट्स रिसीव नहीं करते थे, वो देते थे, गिफ्ट्स देते थे। ठीक है, one year on his birthday, not having anything else handy, he gave each of his daughters a green parrot in a golden cage. तो एक साल उनके बर्थडे पे, जब उनके बर्थडे आई, ठीक है, तो उनको कुछ खास देने के लिए नहीं था उनके पास, तो उन्होंने अपनी डॉटर्स को ग्रीन पैरेट दिया गोल्डन केज में।
सोने का केज है, ठीक है, गोल्डन केज है और उसके अंदर ग्रीन कलर का तोता सबको एक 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 दिया। The princesses were very proud of their parrots and they spend an hour every day in teaching them to talk. तो प्रिंसेसेस जो थी, ठीक है, वो बहुत ही खुश थी, बहुत ही गर्वित थी, क्योंकि वो लोग पूरे एक दिन में एक घंटा पूरा बिताते थे वो पैरट के साथ और उनको सिखाते थे कैसे बात करना है, ठीक है, how to talk. Presently, all the parrots could say, God save the king, and some of them could say Pretty Polly in no less than seven Oriental languages. तब यहाँ पे, यहाँ पे हमको क्या दिया गया है भाई, यहाँ पे अब parrots God save the king बोल सकते थे, हैं, ऐसा बोल सकते थे ओरिएंटल लैंग्वेजेस में। ओरिएंटल लैंग्वेजेस मतलब क्या, ईस्ट लैंग्वेजेस में, ठीक है, समझ में आ रहा है। ओरिएंटल लैंग्वेज जो होती है वो ईस्ट की लैंग्वेज होती है, ईस्ट वाले जो सारे कंट्रीज हैं उसकी लैंग्वेज होती है। तो गॉड सेव द किंग वो बोल पा रहे थे, और प्रिटी पॉली कुछ तो होता तो ऐसा भी बोल पा रहे थे, प्रिटी पॉली, सात अलग-अलग लैंग्वेजेस में वो बोल पा रहे थे। देखिए यहाँ पे आप देख सकते हैं, अ, सारी जो डॉटर्स हैं उनकी आप देख सकते हैं यहाँ पे, और उनको पैरेट गिफ्ट कर रहे हैं जो प्रिंस है वो, ठीक है, वो जो राजा है, किंग है, वो पैरेट गिफ्ट कर रहे हैं। चलिए, but one day when Princess September went to say good morning to her parrot, she found it lying dead at the bottom of its golden cage. तो एक दिन जब Princess September गुड मॉर्निंग बोलने के लिए उन, उसके तोते के पास गई, तो ठीक है, तो उसने देखा कि वहाँ पे वो तोता मरा हुआ पड़ा है। कहाँ पे? गोल्डन केज के नीचे, वो जो उसका बेस, बेस है गोल्डन केज का, वहाँ पे मरा पड़ा है। She burst into a flood of tears and nothing that her maids of honor could say comforted her. तो भाई नदियाँ बहा दी आँसू की, ठीक है, she burst into a flood of tears, नदियाँ बहा दी आँसू की, और उनके जो मेड्स ऑफ ऑनर होते हैं, दासियाँ होती हैं, ठीक है, वो कुछ भी बोलती उससे उसको अच्छा लगता नहीं। She cried so much that the maids of honor, not knowing what to do, told the queen, and the queen said it was stuff and nonsense and the child had better go to bed without any suffer. तो वो इतना रोई, इतना रोई कि मेड्स ऑफ ऑनर के पास अब क्या करना है पता नहीं था, तो वो गई क्वीन के पास और क्वीन ने बोला कि ये एकदम नॉनसेंस बात है और ऐसा रोने की जरूरत नहीं है, और वो उसको खाना खाने के बिना आप सुला दीजिए। The maids of honor wanted to go to a party, so they put Princess September to bed as quickly as they could and left by herself. तो वो जो दासियाँ थी, ठीक है, उनको एक पार्टी के लिए जाना था, तो Princess September को सोने के लिए उसको सुला दिया और फास्ट फास्ट फटाफट फटाफट सुला दिया, जितना हो सकता था उतना फटाफट सुला दिया और उसको छोड़ के वहाँ पे चले गए। And while she lay in her bed crying still even though she felt rather hungry, she saw little Bull hop into her room.
तो वो जब बेड पे लेटी हुई थी, ठीक है, तो भूख थोड़ी लगी हुई थी और रो रही थी वो, तो एक छोटा सा बर्ड उसके रूम में कूद के आया। She wiped her tears and sat up. उसने अपने आँसू पोछे और वो खड़ी हुई, मतलब बेड पे बैठी हुई, ठीक है। Then the little bird began to sing and he sang a beautiful song all about the lake in the king's garden and the willow trees that looked at themselves in the still water and the goldfish that glided in and out of the branches that were reflected in it. तो जब वो बैठी हुई तब उसने देखा कि वो जो छोटा सा बर्ड था वो गाना गाना का शुरू किया, उसने गाना गाना शुरू किया और एकदम ब्यूटीफुल सॉन्ग आया उसने, जिसके अंदर उसने किंग के गार्डन के किंग के गार्डन के बारे में बात की और वहाँ पे जो तालाब था उसके बारे में बात की, वहाँ पे जो विलो ट्रीज थे, जो ट्रीज थे, ठीक है, उसके बारे में उन्होंने उसने बात की और आ, मतलब वो विलो ट्रीज पानी के अंदर कैसे दिख रहे हैं, गोल्ड फिश जो है वो ब्रांचेस के अंदर से बाहर, अंदर बाहर अंदर बाहर कर रही है, ऐसा लग रहा है। विलो ट्रीज का पानी में जो है वो पड़ रहा है रिफ्लेक्शन, और जो अंदर गोल्ड फिश है वो अंदर बाहर हो रही है, ऐसा लग रहा है कि ब्रांचेस से बाहर और अंदर बाहर और अंदर आ रही हैं। When he had finished, the princess was not crying anymore and she quite forgot that she had no supper. That was a very nice song, she said. तो जब वो बर्ड ने गाना खत्म किया तो प्रिंसेस अब रो नहीं रही थी और वो भूल गई थी कि उसने खाना नहीं खाया है और उसने बोला कि इतना बढ़िया सॉन्ग आपने गाया है। The little bird gave her a bow. Bow मतलब झुकना। एक परफॉर्मेंस करने के बाद जो परफॉर्मर्स होते हैं वो झुकते हैं। तो लिटिल बर्ड, वो जो लिटिल बर्ड है उसने बाव किया। Would you care to have me in place of your parrot, said the little bird. क्या आप आपके पैरेट की जगह पे मुझे रखना चाहेंगे, ऐसा लिटिल बर्ड ने बोला। It's true that I am not so pretty to look at, but on the other hand I have a much better voice. तो वो लिटिल बर्ड ने बोला कि भाई ये सही बात है कि मैं इतना अच्छा नहीं दिखता हूँ, ठीक है, लेकिन मेरी जो वॉइस है वो उससे बेटर है, पैरेट से बेटर है, मैं गा पाता हूँ। Princess September clapped her hands with delight and then the little bird hopped onto the end of her bed and sang her to sleep. तो Princess September जो है उसने तालियाँ बजाई, क्लैप्ड हर हैंड्स एकदम खुशी खुशी विद डिलाइट, और वो जो लिटिल बर्ड था वो उसके बेड के एक छोर पे आ गया, एक बेड के एक एंड पे आ गया और उसने गाना गाया और Princess September सो गई। When she awoke next day, the little bird was still there and she opened her eyes and he said, Good morning. The maids of honor brought in her breakfast and he ate rice out of her hand and he had his bath in her saucer. तो वो जब दूसरे दिन उठी, ठीक है, तो वो जो छोटा सा बर्ड था वो बर्ड वहाँ पे था, वहाँ पे अभी भी था। और जब उसने अपनी आँखें खोली, वो Princess September ने अपनी आँखें खोली, तो वो बर्ड ने बोला गुड मॉर्निंग।
अब वो जो मेड्स ऑफ ऑनर थी, वो जो दासियाँ थी, वो ब्रेकफास्ट लेके आई और uh, वो जो छोटा सा बर्ड था उसने Princess September के हाथ से कुछ राइस खाया, ठीक है, चावल खाए और उसके जो सॉसर, सॉसर मतलब रकाबी होती है, ठीक है, तो उसके अंदर उसने नहाया। He began to sing again so beautifully that the maids of honor were quite surprised, for they had never heard anything like it, and Princess September was very proud and happy. तो वो फिर से गाना शुरू किया उसने नहाने के बाद और इतना ब्यूटीफुली गाया कि वो जो दासियाँ थी वो भी सरप्राइज हो गई थी, और मतलब उस ऐसा कुछ सुना ही नहीं था पहले, ठीक है। और Princess September गर्वित हो गई थी, गर्व हो गया था उसको, बहुत ही खुश थी Princess September. Now I want to show you to my eight sisters, said the princess. <coughs> तो उसने बोला, Princess September, Princess September ने बोला कि मैं आपको मेरे एट सिस्टर्स से मिलवाना चाहती हूँ, मैं आपको दिखाऊँगी। She stretched out the first finger of her right hand so that it served as a perch and the little bird flew down and sat on it. तो उसने अपना जो फर्स्ट फिंगर था वो ऐसे लिया और वो जो छोटा सा बर्ड था वो उसके ऊपर बैठ गया, एक पर्च की तरह। पर्च मतलब एक सपोर्ट जो होता है ना, उसके पैर पकड़ लेते हैं ऐसे, है ना, तो वो एक पर्च की तरह उसने यूज करके वो वहाँ पे बैठ गया। Then followed by her maids of honor, she went through the palace and called on each of her princesses. तो अब उसके पीछे पीछे दासियाँ आ रही थी और वो पैलेस में गई। Princess September, दासियाँ सब पैलेस में गए वो बर्ड को लेके, और एक बाय एक फिर बाद में प्रिंसेसेस वहाँ पे आए। And for each of them the little bird sang a different song. और हर एक प्रिंसेस के लिए उसने एक अलग गाना गाया, बढ़िया गाना। But the parrots could only say God save the king and pretty Polly. Parrots तो खाली इतना ही बोल सकते थे ना, गॉड सेव द किंग और प्रिटी पॉली, तो वो पैरट्स इतना ही बोल सकते थे। At last she showed the little bird to the king and the queen. They were surprised and delighted. तो फाइनली उसने Princess September ने किंग और क्वीन को वो बर्ड दिखाया और वो सरप्राइज और खुश हो गए। I knew I was right to send you to bed without any supper, said the queen. Queen ने बोला कि भाई मैं सही थी जो मैंने आपको खाए बिना सुला दिया। This bird sings much better than the parrot, said the king. King ने बोला कि ये बर्ड बहुत ही बढ़िया गाता है, दूसरे पैरट के मुकाबले ये बर्ड बहुत ही बढ़िया गाता है। I should have thought you got quite tired of hearing people say God save the king, said the king. I can't think why those girls wanted to teach their parrot to say it too. तो भाई क्वीन ने बोला कि मुझे सोचना चाहिए था कि आप थक गए होंगे God save the king, God save the king सिखाते सिखाते, ठीक है, और मैं वो नहीं सोच पाती क्यों वो जो लड़कियाँ हैं दूसरी, दूसरी प्रिंसेसेस हैं वो अपने पैरट्स को यही चीज क्यों नहीं सिखाती हैं। किंग ने बोला the sentiment is admirable and I never mind how often I hear it, but I do get tired of hearing those parrots say pretty Polly.
तो किंग बोलता है कि ये बात आपकी सही है, ठीक है, मुझे प्रॉब्लम तो नहीं पड़ता, लेकिन मैं थक जाता हूँ। पैरट्स बोलते रहते pretty Polly pretty Polly God save the king तो मैं थक जाता हूँ। They say it in seven different languages said the princesses princesses ने बोला कि वो सात अलग अलग लैंग्वेज में ये बोल पाते हैं। मतलब प्रिंसेस जो है, वो अपने पैरेट्स की जो सराहना कर रहे हैं, वो बेटर बता रहे हैं अपने पैरेट्स को। किंग ने बोला हाँ हाँ वो तो होगा ही। I dare say they do said the king, but it reminds me too much of my counselors. They say the same thing in seven different ways and it never means anything in any way they say it. तो किंग क्या बोलता है कि हाँ आपकी बात तो सही है प्रिंसेस इसको बोलते हैं कि भाई आपकी बात तो सही है, लेकिन मुझे वो याद कराते हैं मेरे काउंसिलर्स की, मेरे जो दरबार में जब लोग बैठते हैं, ठीक है, उसके मुझे याद कराते हैं, ठीक है। वही सेम चीज़ वो भी बोलते हैं सात अलग अलग वे में, और मतलब वो जो बोलते हैं वो सही होता नहीं है, वो वैसे ही बोल रहे होते हैं। देखिए, यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा होगा किंग है, क्वीन है, और वो Princess September है, और उसके हाथ के ऊपर वो छोटा सा बर्ड आपको दिखाई दे रहा होगा, ठीक है। The princess were vexed at this. Vexed का मतलब वो एकदम वरीड, टेंशन में आ गए थे। And the parrots looked very glum indeed. और पैरेट्स जो है वो एकदम सैड दिख रहे थे। आप देख सकते हैं यहाँ पे मीनिंग्स है नीचे। पैरेट जो है वो सैड दिख रहे थे। But Princess September ran through all the rooms of the palace singing like a lark. Lark एक बर्ड होता है, ठीक है, लार्क एक छोटा सा बर्ड होता है। While the little bird flew round and round her singing like a nightingale, ठीक है। तो Princess September हर एक रूम में गई, हर एक पैलेस के हर एक रूम में गई, एक अब वो भी गा रही है, ठीक है, वो बर्ड भी गा रहा है, और खुशी खुशी एकदम जोरदार ब्यूटीफुल सॉन्ग्स गा रहे हैं वो लोग। Things went on like this for several days and then eight princesses put their heads together. They went to September and sat down in a circle round her. My poor September, they said, we are sorry for the death of your beautiful parrot. It must be dreadful for you not to have a pet bird as we have. तो अब कुछ दिनों तक ये चीज चली, ठीक है, और वो आठ प्रिंसेस ने सोचा कि हम कुछ करते हैं। पुट देयर हेड्स टुगेदर का मतलब अंदर अंदर कुछ डिस्कशन किया और डिसीजन लिया। तो September के पास गए और सर्कल में बैठे, September को बीच में रखा और सर्कल में बैठे। बेचारी September, माई पुअर September, हमको बहुत बुरा लगता है कि आपका ब्यूटीफुल पैरट मर गया है, आपके लिए तो बहुत बुरा होगा कि आपके पास एक पेट बर्ड हमारे जैसा नहीं है। सो, हमने एक आ, हमारी सारी पॉकेट मनी इकट्ठा करी है और हम आपके लिए एक लवली ग्रीन और येलो पैरेट लाने वाले हैं, आपको एक ग्रीन और येलो पैरेट लाके देंगे। September ने बोला, thank you for nothing, I have a pet bird which sings the most charming songs to me.
And I don't know what on earth I should do with a green and yellow parrot. तो September ने बोला कि thank you भाई, मुझे नहीं चाहिए, ठीक है, मेरे पास पेट बर्ड है जो बहुत ही बढ़िया बढ़िया सॉन्ग गाता है मुझे, और मुझे पता नहीं है मैं येलो और ग्रीन पैरोट के साथ क्या करूँगी, ठीक है, मुझे नहीं चाहिए। वेल माय डियर, वो लोग सब बोले, it's absurd to talk of your bird when the little fellow flies in and out just as he likes. तो वो सारे लोग ऐसा बोले कि भाई अच्छा, तो ये बहुत ही गलत है कि आपका बर्ड, छोटा सा फेलो, छोटा सा बर्ड, ठीक है, यहाँ वहाँ अंदर बाहर घूमता रहता है, केज में नहीं रहता है। They look round the room and raise their eyebrows. वो सारे एक दूसरे को देखने लगे और आईब्रोज खड़े करने लगे कि आपका बर्ड जो है वो ऐसे घूमता रहता है। Do you mind our asking where your bird is now, they said. तो वो सारे प्रिंसेस ने पूछा कि भाई मैं आपको पूछा, हम आपको पूछना चाहते हैं कि क्या आपके जो बर्ड है वो अभी कहाँ है, आपको पता है? He has gone to pay a visit to his father in law, said Princess September. तो Princess September ने बोला कि भाई वो अपने फादर इन लॉ को एक विजिट पे करने के लिए गया है, विजिट करने के लिए गया है। फादर इन लॉ मतलब उसकी जो बर्ड है, उसकी जो वाइफ है, उसके पापा की, पापा को विजिट करने के लिए गया है। And what makes you think he'll come back, asked the princesses. Princesses बोलते हैं और आप ऐसा क्यों सोचते कि वो वापस आएगा, वो हमेशा वापस आता है। September ने बोला, well my dear, said the eight princesses, if you take our advice, you won't run any risks like that. If he comes back, and mind you, if he does, you'll be lucky. Pop him into the cage and keep him there. That's the only way you can be sure of him. तो वो आठ प्रिंसेस ने बोला, वेल अगर आप हमारी एडवाइस लेंगे तो आप ऐसा रिस्क मत लीजिए, अगर वो वापस आता है और आ भी जाता है तो आप लकी होंगे, ठीक है, आप केज के अंदर उसको बंद कर दीजिए और वहीं पे रखिए, तो आप तभी श्योर हो पाएँगे कि वो आपके साथ है। But I like to have him fly about the room, said the young Princess September. Princess September ने बोला कि भाई मुझे पसंद है, वो रूम में घूमता रहता है, रूम में उड़ता रहता है, मुझे पसंद है। सिस्टर ने एकदम ऑमनसली, ऑमनस में मतलब डराते हुए बोला, ठीक है, डराते हुए सिस्टर्स ने बोला सेफ्टी सबसे पहले। वो लोग खड़े हुए और रूम के बाहर गए हेड शेक करते हुए, और September को बहुत ही परेशानी में छोड़ के वो लोग चले गए। अब September को बोला कि उनको केज में बंद करना है, ठीक है। चलिए बात करते हैं कॉम्प्रिहेंशन चेक की। How many daughters did the royal couple have? कितनी डॉटर्स थी भाई रॉयल कपल की? The royal couple had 9 daughters, ठीक है, the royal couple had 9 daughters, तो उनकी 9 डॉटर्स थी। Why were they named after the months of the year? क्यों उनका नाम ईयर के मंथ्स के ऊपर से रखा गया था?
They were named after the months of the year because the king and the queen had many daughters and it confused the queen to have to remember so many names. तो उनके मंथ्स ऑफ द ईयर पे नाम रखे गए थे क्योंकि किंग और क्वीन के बहुत सारे डॉटर्स थे, ठीक है, और क्वीन को कंफ्यूजन हो रहा था, कंफ्यूज थी क्वीन, इतने सारे नाम कैसे याद रखें, तो इसी वजह से उन्होंने मंथ्स ऑफ द ईयर के ऊपर सारे डॉटर्स के नाम रख दिए, ठीक है। आंसर नंबर 1 और नंबर 2 आपके स्क्रीन के ऊपर है, स्क्रीनशॉट खींच लीजिए बेटा। 5 4 3 2 1। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं next question. The king had a peculiar habit, what was it, why is it called peculiar? तो किंग की कुछ अतरंगी हैबिट थी, वो क्या थी और उसको अतरंगी क्यों बोला गया है, पिक्यूलियर क्यों बोला गया है? The king's peculiar habit was that instead of receiving gifts on his birthday, he gave them. तो किंग की पिक्यूलियर हैबिट ये थी भाई कि वो उनके बर्थडे पे जो गिफ्ट्स रिसीव करना होता है ना, हम सब रिसीव करते हैं, लेकिन वो देता था। It is peculiar because usually people receive gifts on their birthdays. वो अजीब इसलिए है क्योंकि लोग रिसीव करते हैं, वो गिफ्ट्स को लेते हैं, देते नहीं हैं, ठीक है। चलिए आ, आपके स्क्रीन पे नंबर 3 रख देता हूं मैं, तो उसका भी स्क्रीनशॉट खींच लीजिए, फिर हम 4 पे जाते हैं। 5 4 3 2 1, ओके। चलिए नंबर 4 जाते हैं। What was Princess September's reaction to the loss of her parrot? भाई बहुत रो रही थी, और उसका पैरेट जब आ, चला गया, मर गया था, तो Princess September का रिएक्शन कैसा था? Princess September burst into a flood of tears at the loss of her parrot. तो Princess September जो है वो एकदम रो रही थी, मतलब नदियां बहा दी थी उसने, बहाड़ कर दिया था, नदियां बहा दी थी at the loss of her parrot. She kept crying and nothing comforted her. तो रोती रही वो और कुछ भी चीज उस-, उसको ठीक नहीं कर पाई, ठीक है, मतलब उसको रोने से रोक नहीं पाई, वो बहुत ही रोने लगी। चलिए क्वेश्चन नंबर 2 यहीं पे है। What was her mother's reaction to it? Her mother's declared, her mother declared it as nonsense and said that she should go to bed without any supper. तो उसकी मदर ने डिक्लेयर कर दिया कि भाई ये तो फालतू बात है, नॉनसेंस बात है, ठीक है, इतना रोना क्यों है, तो उसको बिना खाए सुलाने का बोल दिया उसने कि भाई इसको बिना खाए सुला दीजिए। वो मेड्स ऑफ ऑनर को, दासियों को बोल दिया था ना। What do the reactions indicate about the nature and temperament of each? देखो प्रिंसेस की reaction, the princess reaction indicates that she was a young sensitive child. Princess का जो रिएक्शन आप देख रहे हैं कि भाई वो रोने लगी बहुत, तो वो एक यंग और सेंसिटिव चाइल्ड है, उसको तकलीफ हुई, ठीक है। That is why she cried over the loss of her parrot, तो इसी वजह से वो रोई।
It was a very important thing for her. The loss of her parrot filled her with grief. तो वो बहुत ही इंपॉर्टेंट था उसके लिए और वो पैरट के चले जाने से एकदम वो दुखी हो गई, ग्रीफ से भर गई। Her mother's reaction indicates that she was a little harsh. उसकी मदर का रिएक्शन हमको ये बताता है कि उसकी मदर थोड़ी कड़क थी, हार्श थी, ठीक है। She did not understand her daughter's grief and console her. उसने अपनी जो डॉटर थी उसका दुख नहीं समझा, उसको सुलाने के लिए या अच्छा बोलने के लिए नहीं गई वो। She did not think that the dying of her parrot was in any way significant incident to shed tears. तो उसने ऐसा सोचा, मतलब उसने ऐसा नहीं सोचा कि पैरट के मरने का जो ये बात है, वो ये हालात जो हो गए वो रोने की कोई बात है, उसने ऐसा नहीं सोचा, ठीक है। उसकी मम्मी थोड़ी हार्श थी, रफ थी। चलिए आपके स्क्रीन पे क्वेश्चन नंबर फोर के तीन आंसर्स हैं, स्क्रीनशॉट खींच लीजिए बेटा। Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं हम कॉम्प्रिहेंशन चेक का number five. What pulled the princess out of her gloom? अब दुख से किसको, कैसे बाहर आई वो? तो when the princess was lying on her bed crying, she saw little bird hop in into her room. She wiped her tears and heard the beautiful song that the bird sang. This brought the princess out of her gloom. तो प्रिंसेस जो है वो बेड पे रो रही थी, राइट? तो वो एक छोटा सा बर्ड उसके रूम में आया और उसने अपने आँसू पोछे, वो ब्यूटीफुल सॉन्ग सुना वो बर्ड का, और प्रिंसेस जो है वो दुख से बाहर आ गई, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम। <coughs> How did the maids of honour come to know that the princess and the bird had become intimate friends? Maids of honour को कैसे पता चला कि वो फ्रेंड्स बन गए हैं बर्ड और प्रिंसेस? तो when maids of honor brought the princess breakfast, they saw the bird eat rice out of her hand and have its bath in her saucer. They showed them that the princess and the bird had become intimate friends. ठीक है, तो मेड्स ऑफ ऑनर जब प्रिंसेस के लिए ब्रेकफास्ट लेके आई तो उन्होंने देखा कि वो बर्ड जो है वो उसके हाथ में से चावल खा रहा है, उस, वो उसके सॉसर में वहाँ पे प्लेट के अंदर वो नहा रहा है, ठीक है। तो ये हमको बताता है कि प्रिंसेस और बर्ड इंटीमेट फ्रेंड्स बन गए हैं। चलिए क्वेश्चन जो फाइव और सिक्स है आपके स्क्रीन के ऊपर है, स्क्रीनशॉट खींच लीजिए, पाँच second, five four three two one. चलिए आगे बढ़ते हैं। Number seven, the new bird was full of new songs but the old parrots always repeated themselves. What did they say? क्या बोला था ओल्ड बर्ड्स ने? भाई all the old parrots could say God save the king and some of them could even say Pretty Polly in seven languages. तो वो बस ओल्ड बर्ड, ओल्ड पैरट्स जो थे वो God save the king, God save the king बोल पाते थे और कुछ प्रिटी पॉली, प्रिटी पॉली ऐसा बोल पाते थे सात लैंग्वेजेस में।
ठीक है, next, what is the king's opinion about his councillors? Why did he form that opinion? तो किंग का काउंसलर के बारे में क्या सोचना था, क्या सोचता था किंग काउंसलर के बारे में? भाई king said that the parrots repeating Pretty Polly in seven different languages reminded him of his councillors who said the same thing in seven different ways and meant nothing whichever way they said it. तो किंग जो है वो पैरट्स को ये सुन के, Pretty Polly Pretty Polly parrots का सुन के उसको याद आ गया काउंसलर्स, उनके दरबार जन याद आ गए कि भाई वही सात अलग अलग वे में यही चीज बोलते हैं, ठीक है, लेकिन वो जो बोलते हैं उसका कोई मतलब निकलता नहीं है। This was similar to the way parrots kept repeating what they had learned without knowing the meaning of what they said. तो ये सेम है, मतलब पैरट जो है वो बस वो सीखा है, वो बोल रहे हैं, उसका मीनिंग पता नहीं है, वो क्या बोल रहे हैं उसको पता नहीं है। नंबर सेवन, नंबर एट आपके स्क्रीन के ऊपर, पांच सेकेंड, फाइव फोर थ्री टू वन। चलिए हम टेक्स्ट बुक पे आते हैं। नंबर नाइन, भाई the eight princesses made an offer to Princess September. वो ऑफर क्या था, चलिए देख लेते हैं भाई। The eight princesses offered to buy a lovely green and yellow parrot for Princess September by putting in all their pocket money. तो आठों आठ प्रिंसेसेस ने ऑफर किया कि भाई हम आपको ग्रीन और येलो पैरेट बढ़िया सा लेके देंगे Princess September के लिए, सारी पॉकेट मनी इकट्ठा करके। Why in your view did they, क्यों ऐसा किया? They did so, ऐसा इसलिए किया because they were distressed by the fact, वो लोग वरीड थे ये सच जान के कि सब लोग Princess September के बर्ड के बारे में अच्छा अच्छा बोल रहे हैं। वो गा सकता था। वो पैरेट जो है वो सारे सैड हो गए थे, सेम थिंग्स रिपीट कर रहे हैं। They wanted her to have the same pet as they had. तो वो सारी प्रिंसेस को ऐसा सेम पैरेट ही हो, ऐसा सेम पैरेट ही Princess September के पास होना चाहिए, कुछ अच्छा नहीं होना चाहिए, इस वजह से उन्होंने ये चीज ऑफर करी थी। ठीक है, नंबर नाइन और नंबर टेन आपके स्क्रीन के ऊपर है, स्क्रीनशॉट खींच लीजिए, तब तक मैं नंबर टेन कर देता हूँ। What did the sisters advise the princess to do about the bird? तो सिस्टर ने क्या एडवाइस किया प्रिंसेस को, क्या करना है बर्ड के साथ? The sisters advised the princess to keep her bird in a cage so that she could be sure of where it was. तो प्रिंसेस, अब सारी सिस्टर्स ने प्रिंसेस को ऐसा बोला कि भैया आप अपना जो बर्ड है वो केज के अंदर बंद करके रखिए, आपको पता चलेगा कि वो वहीं के वहीं है, अभी कहाँ है आपको पता नहीं है, ऐसा नहीं चलेगा। समझ में आ रहा है? सेफ्टी फर्स्ट। ठीक है, चले पार्ट टू नेक्स्ट लेक्चर में हम देखेंगे। आपका होमवर्क है कि एक बार ये आपको पार्ट वन पढ़ना है और क्वेश्चन आंसर्स कॉम्प्रिहेंशन चेक के लिख देने हैं। ठीक है, मिलेंगे हम नेक्स्ट लेक्चर में and will talk about it in the next lecture part two. Bye bye for now and have a very good day.